आज है 21 जून 2024 और 21 जून 2024 से करेंट अफैस की जितने भी इंपोर्टेंट कुश्चन बन सकते हैं सारे में इस वीडियो में डिस्कस करेंगे और हर कुश्चन से रिलेटेट इंपोर्टेंट पैक्ट वी मैं आपको बताऊंगा तो आप पूरा वीडियो वाध्यान से देखि गो growth आज कि एक युआ अप आपको नोलuç कर सकते हैं पोर आपको सारे पीडियावत एकसाथ मिल जाएंगी और टेलेग्राम गूरुप का लिंक मैंने इस वइडियो के डिसकस के दिया है तो आप उसे लिंक पर क्लेक करके टेलिग्राम गूरुप च olmaz कर सकते तो चलिए इस्टार्ट करते हैं पहले कोश्चन है हाली में 20 सरडार्थी दिवस कम मनाया गया है तो अब़ी बेस जून को 20 सरडार्थी दिवस यानि की वर्ल्ड रिफ्यूंजी डे मनाया गया तो इसकोश्चन का बे अपशन है हर साल बेस जून को ये ऐसे लोगों पर ध्यान के इंद्रित करने के लिए मनाया जाता है जो युद्ध, उत्पेडन या फिर प्राकृतिक आपदाओं के कारड़ अपने घरों से भागने के लिए मजबूर हो गए यानि कि रिफ्यूजी हो गए और इस बार के वर्ल्ड रिफ्यूजी डे की थी स्वागत है धीम है हर किसी का स्वागत है अच्छा जून में अभी तक कितने इंपोर्टेंटे मनाये गए सारे मैंने या पर लिख दिये हैं जैसे एक जून को 200 दुख्ध दिवस वर्ल्ड मिल्क डे मनाया गया और अपना देश भारत दुनिया का सबसे बड़ा मिल्क प्र अंतरास्टी दिवस मनाये गया 5 जून को 200 पर्यावरण दिवस मनाये गया 6 जून को सयुक्त राष्ट रूसी भासा दिवस मनाये गया 7 जून को 200 खाद सुरक्षा दिवस मनाये गया 8 जून को 200 महसागर दिवस मनाये गया 9 जून को 200 प्रत्याइन दिवस और अंतरास्टी अ बनाए गया 13 जून को अंतरास्टी एल्मनिज जागरुकता दिवस मनाए गया 14 जून को बिस्टु रक्त दाता दिवस मनाए गया 15 जून को बिस्टु बुजुर्ग दुर्विवार जागरुकता दिवस और बैस्विक पबन दिवस मनाए गया 16 जून को अंतरास्टी पारवा और उन्नेस जून को संगर्स और यौन हिंसा के उन्मूलन के लिए अंतरास्ति दिवस बनाया गया तो जून में अब तक इतने इंपोर्टेंड बनाए गया है नै कुश्यन है खाली में सुर्मा पाड़ी केस राजी की बिधान सबा की दूसरी महिला अध्यक्श बनी है तो यह उडिईसा बिधान सबा की दूसरी महिला अध्यक्श बनी है आच+. अचा, उडिईसा की बनी है Divine दूसरी पहली कौन थी प्रमिला मलेक ये उडीसा विदानसभा की पहली मैला अध्यक्ष बनी थी और दूसरी अब सुर्मा पाड़ी बन गई है अच्छा केंद्री बंतरी धर्मेंद प्रदान ने उडीसा के संवलपुर में भारत के पहले इसकिल इंडिया सेंटर का उद्ग गोसित किया गया है और भूबनेश्वर में बारा मुंड़ा आइस बीटी का नाम बे आर अंबेटकर के नाम पर रखा जाएगा अच्छा मैप में भी देख लो यह है उडीसा उडीसा के कैपिटल क्या है भूबनेश्वर उडीसा के अभी नए चीप निश्ट कौन बने है मोभन चेरण माजी कौन मने है मोभन चेरण माजी और उडीसा के गवर्नल को ने रगूबर दास अच्छा उडीसा में है वेलर दीप और वेलर दीप का नाम बदल के एपिजी अब्दुल का दीफ गया उडीसा दिबस या उतकल दिबस कम मनाय जाता है एक अप्रैल को परियोजना है और यह महरास्ट में एक प्रमुक बंदरगा कह के बिकास को मनजूरी दी तो ये 26,220 करोड़ रुपए की परियोजना है और ये महराश्ट में एक प्रमुख बंदरगा की बिकास की परियोजना है तो सकुश्चन का C अप्सिंस है महराश्ट की वदावन में एक प्रमुख बंदरगा क्या बिकास किया जाएगा और ये 26,250 बेस करोड रुपए की लागत से होगा वधावन बंदरगा और ये वधावन जो बंदरगा है ये एक ग्रेन फिल्ट बंदरगा होगा ये है वधावन बंदरगा ने कुशिन है हाली में टेट्वंटी इंटरनेशनल में दूसरे सबसे तेज सो बिकिट लेने वाले गेंदबा बने हैं इन्होंने 54 टेट्वंटी इंटरनेशनल मैच में ये सो बिकिट लिये हैं और ये दूसरे सबसे तेज के अंदवाज बन गए हैं पहले कौन हैं पहले हैं अफगानिस्तान के राशिद खान इन्होंने सिर्फ त्रेपन मैच में सिर्फ त्रेपन टेट्वंटी ने यह नैपाल के गैनवाज है नायक्यूशन है एकसो बारय मा अन्तरास्ती स्रम्सम्मिलन अभी जीनेवा में में आयुजित किया गया है दूस कुश्चिन का से ओप्सेंस है वर्ल्ड लेबर और्गनाइशन के द्वारा एक सो बारे मां अंतरास्री स्रम सम्मिलन अभी जिनेवा में आयुजित किया गया हाली में किस राजी के हाई कुट ने 65 प्रतीशन आरचचड के फैसले को रद कर दिया है तो बेहार में जो आरचचड की सीमा पचास प्रतीशन से बढ़ा कर 65 प्रतीशन कर दी गई थी अब इसे पटना हाई कोट ने रद कर दिया है औस न सेक्षोर्स के पेलजे जातिकत जनगड़ना की गई थी और जातिकत जनगरना के आख यह थे कि अति पिछडा बिहार में 36.01 परसंट है पिछडा 27.1 2% है अनुसुचित जाती 19.65 परसंट है अंसूचित जन जाती 1.06 परसेंट है और जनल यानिकी सामान 15.52 प्रतिसद है और एसी के रेशियों में वहाँ पे आरच्छड की सीमा बढ़ा दी गई थी यानि कि जिस केटेगरी की जितनी जनसंग क्या हो उसके उस पर वहाँ पे रिजर्वेशन दे दिया गया था तो उसले को रद कर दिया है अब भिहार तो यह है मैप में प्यार ब्यार की कैपिटल क्या है प्यार की चीपिश्र कौन में नित्वीटिसमार और वयारकी कौन일 कौन है राजियंद्र अर्लेकर लेकर नहीं किस देश ने एन रेवलुजमरे गार्ड को आठकवादी समु के रूप में सूचित कि है तो यह एसको अभी कनाड़ा ने आतंक वादी समु के रूप में सूची बन किया तो उसक्षिंद का बे ओप्षीन से ही आप कनाड़ा तो यह है मैप में कनाड़ा कनाडा क कुप Alexмов amor है Canadian dollar और Canada के प्रेजेंट पर प्राइमिस्टर कौन है जस्टिन टूडो कौन है जस्टिन टूडो ने कुशन है हाली में दुनिया की सबसे मूल लिबन कंपनी कौन से बनी तो अभी एक रिपोर्ट आई है और इस रिपोर्ट के अकॉर्डिक दुनिया की सबसे मूल लिबन दूसरे नमर पर Microsoft है ना कुशन है हाली में डेवेट जॉन्सन का निधन हुआ है विकॉन थे तो डेवेट जॉन्सन ये एक भारती क्रिकेटर थे और अभी इनका निधन हो गया तो इस कुश्चिंट का बे अप्सें यह थे पूर्पारती क्रिकेटर डेवेट जॉन्सन और इंड का अभी निधन हो गया ये अपनी बालकनी में फिसल कर गिर गए और उससे इनकी डैथ हो गई नए कुशन है हाली में ग्रहम अंत्राले ने किसे तिली नगर निगम यानि कि MCD का आयुक्त नियुक्त किया है तो ग्रहम अंत्राले ने अभी आस्विनी कुमार को MCD का आयुक्त नियुक्त किया दूसक्यूशन का से ओसन सहिए ये हैं आस्विनी कुमार सुल का अंत्राले ने अच्छा कल मैंने आपको उताया था कि धनलक्षमी बैंक ने अजित कुमार क्यके को प्रबंध निदेशक बना है अनुराग बत्त्रा को अंतरास्टी टेलिविजन अकादमी का सदस्य चुना गया तेरुमाला तिरुपति देवस्थान के नए एक्जीक्यूटिव ओपिसर जे स्यामला राव नियोक्तु है उपेंद दुवेदी नए थलसेना प्रमुक नियोक्तु है इंद्रपाल सिंग बिंद्रा ये CCI के सच्छिव नियोक्तु हुए है राजप्रे सिंग ये ग्रामीड बिकास बिवाग के निदेशक नियोक्तु है और राकेस रंजन को कर्मचारी चैन आयोक यानि कि SSC का अध्यक्ष नियोक्त किया गया है ने कुशन है हाली में जारी बैस्विक उर्जा संक्रमड सूचकांग में कौन सी उजस पर रहा है तो बैस्विक उर्जा संक्रमड सूचकांग है यह अभी जारी किया गया और इसमें Sweden 1st पे है दुसकुशन का A options है Sweden 1st पे है, Denmark 2nd पे है और Finland 3rd पे है यह 120 देशों का सूचकांग है जिसमें अपना इंडिया 63 में नंबर पे है इंडिया इसमें 63 नंबर पे है अब Sweden तो यह है map Sweden की capital क्या है? Stockholm Sweden की currency क्या है? Sweden krona और Sweden के present time पे प्राइमिस्टर कौन है? उल्फ क्रिस्टरसन कौन है? उल्फ क्रिस्टरसन ने क्यूशन है हाली में cabinet ने किस हवाई अड़े के बिस्तार को मंजूरी दी तो जो बाराणसी में लाल भादर सास्त्री हवाई अड़ा है इसके बिस्तार को अभी केंदरी cabinet ने मंजूरी दी तो इस question का बे options है ने क्यूशन है हाली में कौन इंडियन रगबे टीम के कोच बने है तो इंडियन रगबी टीम इसके कोच बने है वैसाले सेरेवी तो इस question का say options है यह है वैसाले, सेरेवी और यही इंडियन रगबे टीम के कोच बने है ने क्यूशन है हाली में किसे UNHCR का बैस्टिक सद्वावनाय दूणक कीया तो एक ब्रिटिस अपवी डेता है थीजैंस इनको अभी यू एन-ह सी आरわか वैस्टिक सद्वावनाय दूणक के उसको नियुद है कि दिए क्वें में भांए टैनिस टीम में ब्रिक्स खेलों कहले कौन तो भारती टैनिदेंश टीम सब्सक्राइब आप लाश्ट वीडियो को कुश्यन का अंसर लाश्ट वीडियो मैंने आप से कुश्यन पुछा था कि दसमा अंतरास्टी योग दिबस दोजर चौबीस कहां आयोजित किया जाएगा यह स्री नगर में यानि किस कुश्यन का बे ऑप्सन सही था और लगबग सबी स्ट्रेटेल में लिखा मैं आपको एक बार पिर बोलुगा कुश्यन के बारे में आपको जितना ज्यादा से ज्यादा पता हो आप लेखा करो क्यों सब आप लिख दो क्योंकि जो चीज़ें आप लिख दोगे फिर उन्हें आपको भी भूलते नहीं हो यह मैंने जून के सेकेंड बीक और यह जून दोजर चौबीस के फस्ट बीक दोनों बेक बेकली करेंट अफेस की वीडियो बनाती है बेकली वीडियो देखने से होता क् पूरे बेक के करेंट अपैस आपको रिवायज हो जाते हैं और जब एक बार कोई चीज रिवायज हो जाती है तो 60% ज्यादा एफिएंसी से वह याद रहती है तो यह जो बेकली वीडियो है इनको आप देख लिया करो जैसे संद्दे को अगर आपको टाइम नहीं मिलता त अच्छा इन दोनों वीडियो की यानि दोनों बेक्स की मैंने पेडियेफ नैक्स्ट एक्जाम के टेलिघ्रम चैनल पर अपलोड कर दिया टेलिघ्रम पर नेक्स्ट एक्जाम सर्च करोगे और आपको यह मिल जाएगा यहां पर मैं डेली क्योंश्ट करता हूं और क्योंश का आंसर जैसे अगर आपने सही आंसर सेलेक्ट किया तो ग्रीन हो जाएगा और सपोज आपने गलस आंसर सेलेक्ट कर लिया तो यहां पे एक बल्ब का निसान मन के आएगा जैसे आप इस निसान पर क्लेक्ट करोगे इस क्वेशन का पूरा एक्स्प्लेनेशन आपको मिल जाएगा यानि कि कौन सा आंसर सही है और क्यों सही है इससे क्या तो होता है और क्यों सही है यह पता चलता है तो यह क्वेश अगर आप रेगुलर अटेंट कर रह प्रवासियों के लिए बारत का सबसे महेंगा सेर बना है मुंबड भारत बहुरास्टी बायु अभ्यास तरंग सक्ती की मेजबानी करेगा ग्रेस पनामा डेनमार्क सोमालिया और पाकिस्तान को यू एन एस्सी का अइस्थाई सदसे चुना गया है न्यूजिलेंड के क्रिकेटर लौकी फर्गूसन ने टेटवन्टी बल्ड कप में चार मैडन ओवर का रिकॉर्ड बना है चेन के बैग्यानिकों ने सौर घूडन का नया पैटन को जा है जैसे सपोजी सूर है और ये घूडन गति कर रहा है तो जैसे जैसे इसकी उचाई बढ़ेगी इसकी घूडन गति भी बढ़ेगी ये नया पैटन चेन के बैग्यानिकों ने खूजा है अच्छा आसम सरकार ने बाल बिबा को रोकने के लिए मासिक बजीफा देने की गोशना की है कलकत्ता हाई कोट ने ट्रांसेंडर के लिए एक प्रतिसत नौकरी आरक्षड का आदेश दिया है अनामिका राजी भारती नौसिना की पहली मैला हेलिकॉप्टर पाइलेट बनी है लेटनेट जनरल वाकर उस जमान बांगलादेश के नए सेना पर मुखनी उतुए है भारत और जापन के बीच समुद्रे अब्यास जिममेक्स का आठमा चरड सुरू हुआ है अच्छा ग्लोबल जेंडर गैप इंडेक्स में आइसलेंड सीर्स पर रहा है और भारत 139 में नंबर पर रहा है रूस के राष्टपती ने 24 साल बाद नौर्थ कोरिया की यात्रा की है ये 24 साल के बाद नौर्थ कोरिया गए है फोन पे ने स्री लंका में पिकमी किसा साज़दारी किया है मारास्ट के किसान सिदेश साकूरे को यूएन एजनसी ने भूम मिनायक यानि कि लैंड हीरो नामित किया है ब्रिटेन और अमेरिका ने मॉस्को स्टॉक एक्षेंज पर समन्वित प्रतिबन लगाए है विनूद गडात्रा को नेलसन मंडेला लाइफ टेम अचीबिन पूरुसकार मिला है पूजा तोमर ये अल्टिमेट फाइटिंग चेंपिनसिप जीतने वाली पहली भारती महिला बनी है हर्यान सरकार द्वारा एक बिसेश एनराई सेल की स्तापना की जाएगी गुजरात में इस्तित इस्मरती बन इस्मारक संगराले को युनेसको के प्रिक्स पुरुसकार के लिए चुना गया है अब आपके लिए आज का कुश्चन है समलेंगिक बिवा को मानिता देने वाला पहला दक्षिर पूर एसिया का देश कौन सा बना है चार ओप्सन दिये गए हैं इन में से आपको अपना अंसर होताना है और इसके अलाबा हम अमारे फेस्टूक पेज पर प्रेबेस एर क्वेशन डेली पोस्ट करते हैं तो आप फेस्टूक पर नेक्स्ट एक्जाम सर्च करके हमारा फेस्टूक पे जोइन कर सकते हैं क्योंकि प्रेबेस एर क्वेशन आपको बहुत हैं अगर आपको किसी क्वेशन में कोई डाउट होता है आज की वीडियो का टार्गेट है 40यालाइक तो अगर यह वीडियो आपको अच्छा लगा है मिलती रहे.